अगर मेरा बस चलता तो मैं हर एक फाउंडर और हर एक एंटरप्रेन्योर को ये बुक थमा देता। 2009 में मेरा दिमाग खुला था। वो बोलते हैं ना कि लाइफ का ऑर्बिट ही चेंज हो गया, वैसा कुछ हुआ। मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक है, रोज़ जितना भी वक्त निकाल सकता हूँ पढ़ता हूँ। सबसे बेस्ट चीज़ मुझे ये लगती है कि इस दुनिया में जो कुछ भी हुआ है ना, वो सारा नॉलेज, वो सारा इतिहास, वो सारा लर्निंग किसी ना किसी किताब में आपको ज़रूर मिलेगा। तो books are possibly the best way to learn about the world. ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है इस पूरी दुनिया के बारे में जो आप किसी किताब में नहीं पाएंगे। And that's why books are so precious. बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि आपकी फेवरेट बुक कौन सी है, और बहुत मुश्किल है ये जवाब देना, क्योंकि इतनी करोड़ों लाखों बुक्स में से, जिसमें से मैं कुछ चंद सौ या हज़ार पढ़ चुका हूँगा, एक फेवरेट बुक डिसाइड करना तो काफ़ी नाइंसाफ़ी वाला सवाल है। तो मैं फेवरेट बुक्स वगैरह के बारे में तो नहीं सोचता हूँ ज़्यादा। हर साल एक टॉप टेन अपना लिस्ट ज़रूर निकालता हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है। लेकिन एक बुक है जो कि मैं हर एक फाउंडर और हर एक एंटरप्रेन्योर को देना चाहता हूँ। अगर मेरा बस चलता तो मैं हर एक फाउंडर और हर एक एंटरप्रेन्योर को ये बुक थमा देता, उनको बोलता इसको पढ़ो, इसको पढ़ो, क्योंकि इसको पढ़ के ना दिमाग खुलेगा। 2009 में मेरा दिमाग खुला था, पहली बार मैंने ये बुक पढ़ी, मुझे भी मेरे फाउंडर ने गिफ्ट करी थी। एंड पढ़ते ही ना, वो बोलते हैं ना कि लाइफ का ऑर्बिट ही चेंज हो गया, वैसा कुछ हुआ। एक पर्सपेक्टिव मिला जिसने सोचने पे मजबूर कर दिया। इतना सोचा, इतना सोचा कि चीज़ें ऐसी क्यों होती हैं, जो उस बुक में लिखा है क्या वो सच है, इसको एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहिए, जो हर एक चीज़ में अभी तक करता आ रहा था क्या वो गलत था, क्योंकि इस बुक ने एक तरीके से हर एक चीज़ को चैलेंज किया। उसने बोला कि अपने पूरे काम करने के ढंग को रीइमेजिन करो। तो आज तक की ये मेरी सबसे ज़्यादा गिफ्टेड बुक है। मैं करीब सौ लोगों को तो कम से कम ये बुक गिफ्ट कर चुका हूँगा। जो भी मुझे लगता था कि इस बुक के लायक है, मैं उनको ये बुक भेंट कर देता था। मैंने अपनी नियर बाय और ग्रुप ऑन की वो लीडरशिप टीम को भी ये दिया था, बहुत सारे फाउंडर्स को दिया, और आप सब लोगों के साथ आज शेयर करना चाहता हूँ। बुक का नाम है Rework. Rework, अपने काम करने के ढंग को फिर से इमेजिन करिए, काम मत करिए, rework, reimagine your work. And बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं अपने काम में, जिसको ये चैलेंज करती है। जैसे कि पहली चीज़, ASAP is poison.
आपके बॉस बोलेंगे ये काम कर दो और आप बोलेंगे हाँ boss, ASAP, as soon as possible. ये बुक बोलती है and I believe in that कि जब कभी भी हम एज सून एज पॉसिबल बोलते हैं ना, हम कोई कमिटमेंट नहीं कर रहे होते, हम कोई कमिटमेंट नहीं कर रहे होते, क्योंकि मेरे लिए जो सून है वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है सेम हो, आपके लिए जो सून है वो मेरे लिए शायद ज़रूरी नहीं हो सेम हो। तो ये ना एक बहुत ही अच्छा सा फैंसी टर्म है, लेकिन इसका कोई मायना नहीं है, इसकी कोई कद्र नहीं है, इसकी कोई मेजरमेंट नहीं है। तो आपको हमेशा फॉर इंस्टेंस ये पूछना चाहिए कि आपको ये कब चाहिए। जब कभी भी आपको कोई भी काम मिलेगा आप पूछेंगे आपको ये कब चाहिए, और फिर आप ये बोलेंगे कि क्या मैं उस टाइम तक कर सकता हूं, या अगर नहीं कर सकता तो किस काम को मुझे छोड़ना पड़ेगा इस काम को उस वक्त तक करने के लिए। That is the right way to do it. या अगर आप किसी को काम दे रहे हैं, क्योंकि आप फाउंडर हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, मैनेजर हैं, तो आप हमेशा अपनी एक्सपेक्टेशंस क्लियरली डिफाइन करेंगे कि मुझे ये इस वक्त तक चाहिए, और सामने वाला इंसान अगर तजुर्बे वाला होगा तो वो एज सून एज पॉसिबल नहीं बोलेगा। एक और, मीटिंग्स आर टॉक्सिक। हम सबको पता है मीटिंग से कुछ नहीं होता है, चर्चा, चाय, समोसे नहीं, मीटिंग्स से कंपनी आगे नहीं बढ़ती। मीटिंग से ना सिर्फ हम बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के साथ बैठ के एक तरीके की जुगलबंदी कर रहे होते हैं कि तू जीतेगा मैं जीतूंगा, तू जीतेगी मैं जीतूंगी, and it never goes anywhere, it becomes a battle. एक वर्कशॉप बहुत ही डिफरेंट होता है जहां आप प्रोडक्ट ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं, आइडियाज जनरेट करते हैं, but that's not a meeting. Meetings are toxic. Planning is guessing. Beautiful, हाँ, प्लानिंग इज गेसिंग। 2019 में जाइए, दिसंबर में जाइए, लास्ट हफ्ते में जाइए, छुट्टी से पहले हर एक कंपनी ने, हर एक कंपनी ने एक प्लान बनाया था, 2020 का प्लान। हम 2020 में ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। वो धमाकेदार प्लानिंग, वो हर एक एग्जीक्यूशन स्टेप, हर एक चीज जो प्लान हो सकती थी प्लान हुई थी एक्सेल शीट्स में, प्रेजेंटेशंस में। और फिर मार्च आया, कोविड आया और हर एक प्लान डिस्ट्रॉय हो गया, हर एक प्लान डिस्ट्रॉय हो गया। स्मार्ट से स्मार्ट से स्मार्ट बंदा लिटरली घुटनों पे आकर बोल रहा था मेरे प्लान का क्या होगा। एंड प्लानिंग इज गेसिंग। आप चाहे जितने भी स्मार्ट हो, आप चाहे जितनी भी एक्सेल शीट्स बना लें, प्लानिंग हमेशा एक गेस वर्क ही होता है। तो प्लानिंग में टाइम ना डाल के एग्जीक्यूशन में टाइम डालिए। अपने प्लान को मजबूत बनाने के लिए एक बेटर प्लान नहीं बनाते हैं दोस्तों, अपने प्लान को मजबूत करने के लिए अपने एग्जीक्यूशन पे फोकस करते हैं। That's what the book tells me. Inspiration is perishable. I love that. Inspiration is perishable. Inspiration जो है ना, वो हमेशा नहीं रहती, चौबीसों घंटे दिन ब दिन हफ्ते दर हफ्ते नहीं रहती। वो जब आती है तब आपको गर्म है लोहा मार हथौड़ा वाला एटीट्यूड अपनाना होगा। मैं अभी अपने हाई एनर्जी पे हूँ, मैं अभी इंस्पायर हो चुका हूँ, मैं अभी वो सारी चीज़ें करने के लिए तैयार हूँ जो मुझे करनी थी। Get it done right now, absolutely right now, because inspiration will perish. वो चला जाएगा, वो अभी आप महसूस कर रहे हैं, शायद अगले घंटे भी नहीं करेंगे। लेकिन ये जानना कि आप अभी इंस्पायर्ड फील कर रहे हैं और उस पॉइंट पे एक्ट करना, that is what the book tells you. Wonderful lessons, बहुत छोटे छोटे बहुत ही खूबसूरत से इलस्ट्रेशन। से नो। मैं अपने दिन में अगर 30 ईमेल्स का जवाब देता हूँगा, एंड असली नंबर करीब 100 के है, लेकिन अगर 30 ईमेल्स का जवाब देता हूँगा, उसमें से 28 में मैं ना बोलता हूँ, sorry can't do it, sorry don't have the time, sorry won't be possible, क्योंकि मैं फोकस्ड हूँ उन चीज़ों पे जो मुझे अपने लिए करनी है। जितने मैं हाँ बोलूँगा ना, उतना मेरा टाइम बढ़ता रहेगा, और जितने मैं ना बोलूँगा उतना मेरा टाइम उन चीज़ों की तरफ जाएगा जो मुझे जेन्युइनली करनी है। Don't be a hero. अपने पैंट के ऊपर लाल चड्डी पहन के सुपरमैन बनने की कोशिश मत करिए, या फिल्मी हीरो जो एक ही इंसान 20, 40, 60 लोगों को, और अगर आप रजनीकांत हैं, सॉरी अगर आप एक रजनीकांत फ़ैन हैं, मैं उनका मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, प्लीज़ मुझे मारिएगा मत, लेकिन अगर आप रजनीकांत हैं तो आप बुलेट से भी तेज़ भाग सकते हैं, आप किसी को भी बचा सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। ये इंसान असली ज़िंदगी में नहीं पाया जाता। बनने की कोशिश मत करिए, आप हीरो नहीं हैं, आप एक नॉर्मल इंसान हैं। आपसे गलतियां होंगी, उन गलतियों को एडमिट करिए, फिक्स करिए, आगे बढ़िए। लेकिन जितना आप दुनिया को दिखाने की कोशिश करेंगे कि आप गलती नहीं कर सकते, आप हीरो हैं, आप सब कुछ जानते हैं, उतना ही आप फेल होंगे, क्योंकि दुनिया को बहुत पसंद है एक हीरो को फेल होते हुए देखना। ऐसी बहुत सारी चीज़ें, बहुत बहुत सारे बहुत ही खूबसूरत से लेसन्स इस बुक में। Rework लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं ऐसे ही बहुत सारी बुक्स के बारे में बात करूंगा। अगर कोई ऐसी बुक है जो आपने ना पढ़ी हो और आप चाहते हैं कि मैं उस बुक के बारे में शेयर करूं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। I definitely look into it. Subscribe करना मत भूलिएगा। मैं हर हफ्ते 3 नए वीडियोस डालता हूं। अगर आप सब्सक्राइब करेंगे और नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो जब कभी भी मेरा वीडियो आएगा आपको पता चल जाएगा। Rework Enjoy करिए। All the best. अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगर कोई भी नया वीडियो आए आपको उसके बारे में पता चले।